तो चलिए आज बनाते हैं लेफ्ट रोवर खिचडी से बहुती टेस्टी सा ब्रेकफास्ट मैंने रात को बनाई थी खिचडी और ये खिचडी थोड़ी सी बच गई थी तो सोचा आज इसका ब्रेकफास्ट बनाएं तो इसका भी आप बहुत ही हेल्दी और टेस्टी ब्रेकफास्ट बना सकते हैं मैंने यहाँ पे लिया है एक कप गेहू का आटा और इसमें वन थ़र्ड कप मैंने बेसन मिला दिया है बेसन डालने से ये और भी ज़्यादा हेल्दी होता है और साथ में इसमें मिला दी है जो रात के हमारी बच्ची हुई खिचडी थी वो मैंने इसमें डाल दी है इसकी बजाए अगर आपके बास चावल बच्च गे हैं या दाल बच्ची हुई है तो पूब भी आप इसमें एड़ कर सकते हैं के Ooohके आटे में बेशन और खिचडी को मिलाने के बाद एसमें डाल रहे हैं पड़ी से सबजी या आप अपनी चोईस के इसाब से सबजीmeg को डाल सकते हैं मैंने यहाँ पे हरी मिर्च डाली है, कटा हुआ प्यास डाल दिया है, थोड़ा सा हरा धनिया डाला है तेस्ट को इनांस करने के लिए मैंने डाले है, यहाँ पे मसाली जैसे की जीरा, हल्दी, धनिया पाउडर डाल दिया है थोड़ी सी लाल मिर्च डाली है अजवाइन डाल दी है और थोड़ा सा टेस्ट के लिए नवक डाला है तब इचीजों को मिक्स करने के बाद इसका एक डोव बनाना है अगर जरूत हो तो आप हलका सा गरम पानी भी इसमें डाल सकते हैं मैंने इस डोव को पिना पानी मिला ही तयार कर दिया है क्योंकि खिचड़ी जादा थी इसलिए डोव में बिल्कुल भी पानी की जरूत नहीं लगी बस डोव को तयार करने के बाद उपर से मैंने एक चम्मत गी का डाला है और गी को अच्छी तरह से पूरे आटे पे कोट करने के बाद इसको ढखके रखेंगे 10 मिनट के लिए ढखके रखने के बाद ये अच्छी तरीके से सॉफ्ट हो जाएगा और इसके जो पराठी है बनाने में बहुत ही इजी रहेंगे तो इसलिए मैंने इसको 10 मिनट के लिए ढखके रख दिया है 10 मिनट के बाद इसाटे की हमें लोई बनानी है और जिस तरह से हम चपाती बनाते हैं बस वैसे ही चपाती बना की इसके पराठे सेग लेंगे आप चाहें तो इसकी सिंपल रोटी भी बना सकते हैं तो मैंने यहाँ पे ट्राइंगल शेप में पराठे बनाए हैं बहुत ही टेस्टी लगते हैं कभी भी अगर दाल, खिचडिया, चावल इस तरह से बच जाता है तो उसे आप बहुत ही टेस्टी से पराठे बना सकते हैं यह पराठे काने में बहुत सौफ्ट रहते हैं बेसन के साथ साथ अगर आप इसमें खूब सारी सबचिया डाल के ब बहुत ही जादा सकते हैं यह पराठे खाने में बहुत ही जादा टेस्टी बने थे और साथ में बहुत ही जादा सौफ्ट भी थे आप चाहे तो इनको बच्चों के लंच बॉक्स में भी रख सकते हैं तही के साथ अचार के साथ यह बहुत ही टेस्टी लगते हैं अब कभी यह भी रात की दाल या खिचली पच जाती है तो इसको फैंक ने की बजाए आप इस तरीके से टेस्टी सा ब्रेकफास्ट बना सकते हैं और यह ब्रेकफास्ट बहुत ही फटा फट से भी बन जाता है तो अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगती है तो प्लीज इसको लगती हैंचली इसकित फिर खुड़र आपको मेरी नहीं की बना सकते हैं जाना सकते हैं दो बावाए और बना सकते हैंचली जाओाए बना ुट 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 ु